तो हेलो गाईज, आज की इस वीडियो में मैं दिखाऊंगा कि आप जो मेरी रीसेंट इंस्टाग्रम पोस्ट है, जिस पर मैंने ये सूपरमेन कंसेप्ट गनाया है, उसको आप पनी फोन में पिक्सार्ट पे कैसे बना सकते हैं सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको एक इस तरह से फोटो किचवानी होगी, जिसमें कि आप ऐसा एक्ट कर रहे हो कि जैसे आप अपनी शर्ट खोल रहे हो और उसके नीचे से कुछ रिवील हो रहा है, और इस फोटो को क्लिक करने के बाद आपको सिंपली कि अगरना ह अपने पिकसार में आना होगा, उसके बाद मैं गुछ आपको जो है पी एंजी और जो फोटो और उनके लिंक दे दूगा, सबसे पहले आपको गया गरना होगा, आपको वैसे ही, आपको सेम तरीके से, जो लास्ट जैसे मैंने बताया था, आपको तूल्स पे जाना है पहल इसके बाद इसको कर देना है, इसको कर देना है, इसको कर देना होगा, आपको दीरी दीरी फोटोस एड करते जाना होगा, सबसे पहले आपको एड़ फोटो पे जाना है, आपको ये वाला जो बैग्डाउंड है, इसको सेलेक्ट कर लेना है, आपको एड़ कर देना है, फो इसको select करना है then simply photo को थोड़ा छोटा गरूँगा मैं इसको बड़ा करके मैं बॉर्डर के साथ जो है fit कर दूँगा और इसको एक दम ऊपर ले जाओँगा यहां पर fit करने के बाद मैं फिर से एड़ फोटो पर क्लिक अब की बार मैं दो फोटो सेलेक्ट करूँगा जो आप अपनी ऐसे फोटो के चवाएंगे और इक मैंने इहां पर superman का जो है वो दे दिया है आपको PNG तो सबसे पहले मैं इसको थोड़ा साइड पे करूँगा और अपनी model layer को लेके आऊंगा आगे तो मैं थोड़ा बड़ा गर के रिएडजस्ट कर लूँगा सेंटर में यहां पर ठीक है फोड़ा और बड़ा गर लूँगा और थोड़ा नीचे यहां पर बिल्कुल सही लग रहे है अब जो मेरी superman layer है इसको मैं क्या करूँगा simply थोड और यहां पर जो है left hand side पर layers पर क्लिक करूँगा और इस layer को मैं move up कर दूँगा तो जो मेरी superman layer है वो अपने पीछे जल जाई simply मैं ok कर दूँगा अब guys यहां पर जो है बहुत ही ज़्यादा main step आता है मैं क्या करूँगा draw tool में जाऊंगा shadows draw करने के लिए draw tool में जाकर मैंने क्या करना है simply इसको zoom किया थोड़ा सा इता ठीक है मैं brush की settings पर गया मैंने जो basic सबसे पहले standard brush होता है वो चूँज किया hardness zero की उसकी opacity थोड़ी कम किया और size को थोड़ा सा ही बड़ा रखा पहले मैं stroke मार कर देखूँगा सही लग रहा है काफी तो मैं थोड stroke मारूंगा यहां दो मेरे चल जाएगा काम लेकिन अब यहां पर मेरे को 3-4 strokes मारने पढ़ेंगे उसको थोड़ा डाक दिखाने के लिए same hands के उपर भी ऐसा ही करूंगा और यहां से भी नीचे से भी तो guys अब इतना होने के बाद जो मेरी shadows हैं वो गई वो बन चुकी है मेरी shadows की layer को select ना करें precisely आपको काफी जादा जो है मैनत करनी पड़ेगी यह tutorial काफी जादा time taking होगा आपके लिए but ultimately यह आपका ही फैदा देगा मैं हाथ पे अभी draw कम करूंगा क्योंकि इसको मैं आगे बताऊंगा कि किसलिए मैंने छोड़ा यहां से same यहां से थोड़ा estimate से मैं कर दूंगा अब जैसा कि आप देख सेकते हैं मेरी shadows है वो नीचे काफी सही form हुई है लेकिन वो उपर काफी बिकार लग रही है तो simply मैं settings में जाओंगा eraser की hardness zero करके opacity कम करके brush का size हलका सा बढ़ा के opacity थोड़ी कम कर दूंगा और बस यहां से मैं strokes मारने शुरू कर इसे होगा कि इससे बहुत सही gradient बन जाएगा और गाइस मैं आपको assurity देता हूं कि जो मैंने photo photoshop पे बनाई है वो Pixar में बन जाएगी और यहां से simply मैंने काफी strokes मार दिया है और मेरे को result काफी सही लग रहा है जैसा कि आप देख सकते हो जो है shadows काफी सही बन चुकी है अब इ मेरे को 55 के आसपा सही लग रहा है आप अपने case में देख लेना आपको क्या सही लगेगा तो मैं यहां से simply कर दूँगा done अब done करने के बाद मेरे जो है वो shadow हो चुकी है ready अब मेरे को पीछे से light को travel कराना है उसके लिए मैं क्या करूंगा simply पहले मैं effects पे जाओंगा then यहां से मैं brightness select कर लेंगा brightness को मैं थोड़ा सा बढ़ा कर यहां पे check करूंगा कौन सा जो color option है वो मेरे लिए सही रहेगा तो guys मेरे को screen काफी सही लग रहा है और मैं just simply यहां से अब eraser tool पे click कर दूँगा अब यहां से होता है आपका main काम जो शुरू आपको करना क्या होगा आपको simply Eraser tool पे जाना है और यहां से जो है आपकी मेनत हो जाएगी शुरू Eraser tool पे click करने के बाद आपको opacity जो है अपनी 50% कर देनी है brush का size थोड़ा चोटा कर देना है hardness जो है बिल्कुल zero कर देनी है अब यहां से दीरे जीरे आपको जो है जो edges पे है वो paint करते जाना है ध्यान रखे आपके सिर्फ edges पे paint होना चाहिए जो आपका outer glow है यहां फिर जो आपका background है वहां पे कुछ असर नहीं बढ़ना चाहिए वरना आपका काम जो है वो थोड़ा जादा बढ़ जाएगा देखे मैं कितने अराम से simply strokes लगाते जा रहा हूँ जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने यहां पे जो है edges अपने रेज कर लिए मैं simply इसको मैं invert कर दूँगा selection को तो आप देख सकते हैं जो glow है वो काफी सही तरीके से बना है बट यहां पे कुछ areas है जो बाहर निकल चुके हैं जो हमारी के लो जो edges हैं उससे तो इसको fix करने के लिए आपको क्या रहना होगा hardness full opacity full और अपनी जो है size का brush का size जो है adjust करना होगा then simply again आपको paint करना start कर देना होगा eraser tool से लेकर और यहां से मैं ऐसा करता हूँ hardness कम कर देता हूँ और brush का size थोड़ा बढ़ा देता हूँ तो इससे जो है gradient बन जाएगा और ultimately जो effect है वो पता चलेगा लेकिन आपका जो पहले किया हुआ काम है उस पर effect नहीं करेगा तो यहां से simply मैं paint करते जा रहा हूँ सेम इदर से भी जहां से आपको लगता है जादा हो चुका है तो guys मेरे को यह काफी चाही लग रहा है अब मेरे को brightness जो है वो accordingly adjust करने होगी कि मेरे को कितरी चाहिए मेरे को पूरी चाहिए तो मैं पूरी कर दूँगा बट मेरे को इतनी नहीं थोड़ा सही लग रहा है मैं soft light करके इसको थोड़ा सा बढ़ा दूगा यहां से okay कर दूगा अब जो है guys फिर से हमको effects पे जाना है यहां से contrast पे जाना है contrast पे जाने के बाद contrast को high कर देना है और eraser tool पे click कर देना है और again उसी step को follow करना है आपको simply वहां वहां से erase करते जाना है इस बार ही आपको जो brush है वह काफी hard रखना पड़ेगा क्योंकि आप जो corners पे है corners पे draw करेंगे तो यहां से मैं pasty और hardness को hard करने के बाद brush का size थोड़ा छोटा रखके तो अगर तो hardness कम कर विस्तों थोड़ी opacity को pull रहा है और erase करते जाना है दीरे-दीरे याद रखिए आपको under exposed हुएगा और जो side से areas होंगे वो overexposed हुएगे क्योंकि light जो है struck कर रही है उनमें से तो यहां से मेरे को result जो है काफी सही मिल रहा है same मैं hairs के साथ भी ऐसा ही करेंगा then simply मैं यहां से कर दूँगा invert तो invert करने के बाद अब आप देख सकते हैं कि मेरी selection काफी जगा से सही हु कर दूँगा अब simply मैं यहां पर stroke लगाते जाओंगा ताकि यह थोड़ा transition जो है वो smooth हो जाए भद्दा न लगे और उसके बाद simply और यहां से जो है मैं hardness को और opacity को हाई कर दूँगा और simply here से अपने remove कर दूँगा developing shoulders पर थोड़ा सा काम रह गया तो वही opacity कम करके hardness zero brush का size पूरा and then यहां से धीरे-धीरे strokes मारूंगा काफी slowly तो अब यहां से गल दूँगा है मैं okay अब आपको देखना है कि आपकी जो है वो shadows वो बिल्कुल सही बन रही है यहां से मेरे को थोड़ा सा hour change करना पड़ेगा मैं इसको full कर दूँगा और उसके बाद blending mode पर देखता जाऊंगा कि मेरे को क्या सही लग रहा है well मेरे को soft light पर काफी ज्यादा सही लग रहा है तो मैं soft light पर okay कर दूँगा अब आपको जो है एक simply color add करना होगा color add करने के लिए फिर से आपको effects पर जाना है और this time colorize you have to choose then आपको view जो है उसको orange कर देना है orange करने के बाद fade थोड़ा सा बढ़ा देना है और इसको multiply कर देना है और again धीरे-धीरे painting करनी start कर देना है but this time opacity should be at somewhere 50 and your hardness should be 0 brush size you have to choose accordingly then guys simply strokes जो है वो मारते जाहें आप धीरे-धीरे एक-एक stroke जादा नहीं अगर आप चाहें तो opacity कम कर सकते है accordingly मेरे strokes यहाँ पर ready है इसको मैं invert कर दूँगा फिर से और मेरे को यह काफी सही लग रहे है पहले में थोड़ी selection सही कर लो अपनी अब यहाँ से जो है वो मेरे को simply मैं कर लूँगा change अपने blending modes देखना है किस पे मेरे को लग रहा है जादा सही और मेरे को soft light पे काफी सही लग रहा है क्योंकि मैं simply hue को adjust करके orange आपको ध्यान देना है कि आपकी जो tint है वो पीछे वाले colors के साथ match होनी चाहिए 22 मेरे को सही लग रही है fade हलका सा मैं बढ़ा दूँगा और यहां से कर दूँगा मैं okay तो भी मेरे को काफी सही लग रहा है जो है result मेरा अब इसके बाद मेरे को जो है वो shadows जो है वो अपने आगे उपर ड्रॉ करनी पड़ेगी adjust पे जाऊंगा मैं यहां पे मैं brightness थोड़ी कम कर दूँगा contrast हलका सा कम कर दूँगा saturation हलकी सी कम करके highlight zero और shadows थोड़ी सी कम और जो soft brush है opacity कम, hardness zero soft brush के साथ अपने face पे हलका सा paint करूँगा chest पे arms पे और superman वाला area जो है जो है मैं वो छोड़ दूँगा और invert कर दूँगा यहां से simply तो आप देख सकते हैं जो मेरा changes है वो reflect कर रहे हैं तो भी यहां से जो हो गया सारा manipulation का काम done अब यहां से मैं photo को save कर दूँगा draw tool में जाकर यहां पे मैं click करूँगा save image पे तो जो image है वो मेरी gallery में save हो चुकी होगी तो guys मेरी जो photo है वो यहां से यहीं पे ready हो चुकी है अब मैं यहां से adjust tool में simply और यहां से brightness hulk की सी बढ़ा दूगा यहां की yellow tune चाहिए इसमें तो मैंने इसमें lightroom का use नहीं किया है अगर आप अपनी photo में lightroom use करना चाते हैं और अगर आपको use करना आता है तो आप वो use कर सकते है तो आप देख सकते हैं थोड़े से time में मैंने कितना कुछ है जो इसमें बना दिया है अब आप यहां से देख सकते हैं कुछ जगा पर सही नहीं हुगा है क्योंकि मेरा just purpose था आपको समझाना आपको काफी ज्यादा time इंवेस्ट करना होगा इसमें तांकि आप अपनी photo को अच्छे तरीके से result जो है वो बना सकें आपको brushist का ध्यान रखना होगा स्लेक्ट करते वक्त तो यहां इस वीडियो में बस इतना ही आशकरतों आपको मेकी की मेनत पसंद आई हो मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए